Hello guys, welcome to my channel graphics planet. तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे dual toning photo editing in Photoshop. तो मैंने एक इमेज डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो उसी से मैं करने की कोशिश करूँगी। तो, तो इस इमेज का डाउनलोड लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप कोई और इमेज के साथ करना चाहे तो भी वो कर सकते हैं। तो देखिए, पहले तो हमारा ये इमेज जो ये ब्लैक एंड वाइट करना पड़ेगा, तो क्योंकि इसमें थोड़ा सा कलर अच्छा नहीं आएगा, तो इसे ब्लैक एंड वाइट कर लेते हैं। तो यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर से मैं करूँगा, तो यहाँ पे एडजस्टमेंट लेयर पे जाके यहाँ से आप ब्लैक एंड वाइट ले सकते, black and white adjustment layer ले लीजिए। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ी सी एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से रेड को थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ ताकि चेहरे पे जो लाइट है वो थोड़ा और दिखे। तो इतना सा सही है। और उसके बाद आपको यहाँ से ग्रेडियंट लेना है। तो यहाँ पे आप फर्स्ट में मतलब सेकंड पे यहाँ पे देखेंगे ग्रेडियंट है, तो आप यहाँ से ग्रेडियंट ले लीजिए। तो यहाँ पे पहले वाले ग्रेडियंट, ग्रेडियंट पे आकर पहले तो मैं इसको लाइन जो है ये सही कर लूँगा 180 डिग्री पे या 0 डिग्री पे। आप इस तरफ रखेंगे तो 180 तो और इस तरफ रखेंगे तो 0 डिग्री। तो यहाँ पे मैं 0 एंटर करता हूँ और यहाँ से मैं इसको ले लेता हूँ, मतलब तो फोर, फोरग्राउंड टू ट्रांसपेरेंट। और इसको लेने के बाद ओके कर रहा हूँ, सॉरी ओके नहीं करना है आपको, यहाँ से जो है इस पर क्लिक करना है और यहाँ से कलर को पिक करना है। और अब जो दोनों कलर के अंदर डुअल टोनिंग करना चाहते हैं उन दोनों कलर को आपको सिलेक्ट करना है। तो पहले तो आप यहाँ पे एक ही कलर को सिलेक्ट करेंगे, मैं इस कलर का कर रहा हूँ, आप चाहे तो कोई और कलर भी कर सकते हैं। तो मैं पहले यहाँ पे इस कलर को सिलेक्ट कर रहा हूँ और देखिए ये पूरा आधा आधा तक नहीं है, तो यहाँ से थोड़ा सा आप चाहे तो इस तरफ ला सकते हैं, ज़्यादा हो रहा है तो इतना सही है, हाँ इतना सही है। और इसको मैं ओके कर रहा हूँ और यहाँ से इस यहाँ से भी ओके करना है आपको। और यहाँ पे जाके इस लेयर को सिलेक्ट करके इसका ब्लेंड मोड आपको चेंज करना है। तो पहले तो यहाँ पे आप डार्कन कर सकते हैं या कलर कर सकते हैं, तो मुझे डार्कन ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और उसके बाद इसकी कॉपी ले लेनी है, कंट्रोल जे प्रेस करेंगे तो इसकी कॉपी आ जाएगी। अब इस कॉपी वाले लेयर पर यहाँ पे आपको डबल, डबल क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे 180 लिख दीजिए तो ये उल्टा हो जाएगा।
और यहाँ पे कलर को एडिट करना है। तो कलर को यहाँ से प्रेस करेंगे दोबारा से और कलर पे जाके ऐसा कलर आपको जो भी ठीक लगे आप वो कलर ले लीजिए। यहाँ से मैं ओके कर रहा हूँ, यहाँ से भी ओके और ओके। तो अब देखिए लगभग ये हो चुका है। और अब देखिए अगर अब जो हमने ब्लैक एंड वाइट किया था अगर वो नहीं किया होता तो कुछ इस तरह से दिखता, और ब्लैक एंड वाइट करेंगे तो ऐसा दिखेगा। तो देखिए अब कलर का थोड़ा सा जो है कलर का इंटेंसिटी को बढ़ाना पड़ेगा। तो यहाँ से मैं एक ह्यू सैचुरेशन एडजस्टमेंट ले ले रहा हूँ और यहाँ पे जाके सैचुरेशन को बढ़ा रहा हूँ। और वाइब्रेंस में जाके एक वाइब्रेंस वाला एडजस्टमेंट लेयर भी लेना है और वाइब्रेंस में जाके भी थोड़ा सा वाइब्रेशन को वाइब्रेंस को बढ़ाना है। तो अब देखिए पहले ये ऐसा था और अब ऐसा है। और अगर ब्लैक एंड वाइट वाले लेयर को हटा भी दूँ तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। तो ये, ये भी एक अच्छा है, ये भी बुरा नहीं है, ये भी अच्छा है, लेकिन मैं फ़िलहाल ब्लैक एंड वाइट के साथ कर रहा हूँ। तो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे किसी अगली वीडियो में।